Namskar Doston, स्वागत है आप सभी का हेल्प how YouTube channel में। दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप अपने Indian Bank के अकाउंट में अपने पैसों को कुछ समय के लिए जमा करके इंटरेस्ट कमाना चाहते हैं, मतलब ब्याज कमाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, एक तरह से अपने अकाउंट में FD करना चाहते हैं, आरडी करना चाहते हैं, मतलब fixed deposit account खोलना चाहते हैं या फिर recurring deposit account खोलना चाहते हैं, तो किस तरीके से आप ऐसा कर सकते हैं आज इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को देखते रहिए और वीडियो में आगे बढ़ वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करें। सबसे पहले हमें Indian Bank के मोबाइल बैंकिंग indosis app को ओपन करना है। इसके बाद जो भी आपके मोबाइल बैंकिंग का लॉगिन पिन होगा यहाँ पर हमें लिख करके पहले लॉगिन कर लेना है। दोस्तों, अगर आपके पास Indian Bank का मोबाइल बैंकिंग नहीं है तो इसका हम वीडियो पहले से बना चुके हैं, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जाके वीडियो को देख सकते हैं और अपना Indian Bank का मोबाइल बैंकिंग बना सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो अपने ब्रांच पर जाकर भी आप FD करा सकते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे ऑप्शन दिखाई देगा डिपॉजिट्स का, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें टर्म डिपॉजिट पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कई तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर हमें FD या फिर आरडी करना है। अगर आपको FD करना है तो ओपन FD पर क्लिक करना है, अगर आपको आरडी करना है तो ओपन आरडी पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पहले बता देते हैं कि FD और आरडी में अंतर क्या है। FD अगर आप करेंगे तो इसमें क्या होगा कि जो भी आपका इंटरेस्ट होगा वह आपको जो है एक महीने या फिर तीन महीने पर मिलता जाएगा आपके अकाउंट में। लेकिन अगर आप एक तरह से आरडी करते हैं तो इसमें क्या होगा कि आपको जो है ऐसा कुछ भी नहीं होगा। एक तरह से सीधे जो है एक तरह से मान लीजिए अगर आप एक साल के लिए पैसा अपना फिक्स किए हैं तो क्या होगा कि एक साल बाद ही जो है एक तरह से आपका जो कुछ भी इंटरेस्ट होगा आपको जो है अकाउंट में आपको मिलेगा। मतलब एक तरह से आपको जो है तीन महीने या फिर महीने पर आपको जो है आरडी में आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, FD करते हैं, ओपन FD पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें तीन तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, बेस्ट प्लान्स, स्पेशल प्लान्स और ऑल प्लान्स। ऑल प्लान्स पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद FD के जितने भी प्लान्स होंगे यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा है एक सौ इक्यासी दिन से लेकर के दो सौ उनहत्तर दिन के लिए अगर आप जो है अपने पैसों को फिक्स करते हैं, FD करते हैं, तो आपको जो है साढ़े चार परसेंट के तरह से आपको जो है इसका इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब ब्याज मिलेगा। अगर आप एक तरह से अपने पैसों को एक साल के लिए फिक्स करते हैं तो आपको जो इसमें छः दशमलव एक परसेंट का आपको ब्याज मिलेगा। इसी तरह से देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको कई तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको जितने साल के लिए फिक्स करना आपको यहाँ पर देख लेना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक साल के लिए FD करते हैं तो इसे हम सिलेक्ट करते हैं, इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमें प्रोसीड पर क्लिक कर देना है।
अब इसके बाद यहाँ पर ये कुछ ही तरह से देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा इंटरेस्ट फ्रीक्वेंसी का, सिलेक्ट पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें दो तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, क्वार्टरली और मंथली। क्वार्टरली का मतलब होता है तीन महीना और एक तरह से मंथली का मतलब होता है महीना, मतलब एक महीना। अगर आपको जो है हर महीने एक तरह से आपको अपना इंटरेस्ट मतलब जो भी पैसा होगा अपने अकाउंट में प्राप्त करना है तो आपको जो है मंथली को सिलेक्ट करना है। अगर आपको तीन महीने पर प्राप्त करना है तो आपको जो है क्वार्टरली को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, मंथली को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको जिस खाते में प्राप्त करना है यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका Indian Bank का अकाउंट नंबर होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा, इसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। मतलब एक तरह से जो भी आपका इंटरेस्ट मिलेगा, जो भी पैसा मिलेगा आपको जो इसी खाते में एक तरह से आता रहेगा। अब इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है डेबिट फ्रॉम, यहाँ पर अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर जो भी आपके अकाउंट का बैलेंस होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और हमें जितना भी पैसा फिक्स करना है यहाँ पर हमें लिख देना है। और यहाँ पर एक तरह से जो है आप कम से कम एक हज़ार ही यहाँ पर आप फिक्स कर पाएंगे, मतलब एक हज़ार जो है इससे कम नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जितना आपको फिक्स करना रहेगा यहाँ पर आपको लिख देना है। अगर आप एक हज़ार से अधिक करना चाहते हैं, जैसे पचास हज़ार, एक लाख, तो आप जो है कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा है मैक्सिमम अमाउंट, देख सकते हैं आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ तक जो है आप यहाँ पर पैसा फिक्स कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे एक बॉक्स दिखाई देगा, बॉक्स में क्लिक कर देना है। और अगर आप इसका टर्म्स कंडीशन पढ़ना चाहते हैं, मतलब एक तरह से इसका नियम और शर्त क्या है, तो आप जो है इस पर क्लिक करके जो है आप पढ़ सकते हैं। नीचे यहाँ पर हमें प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सब कुछ देख लेना है, सही है या नहीं सही है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके Indian Bank के मोबाइल बैंकिंग का एम टी पिन होगा यहाँ पर आपको जो है लिख देना है, ठीक है, जिससे आप जो है ट्रांजैक्शन करते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं, इस पिन को लिख देते हैं। इसके बाद हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ये आपके जो भी Indian Bank अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर ओटीपी आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये ओटीपी आ चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें ओटीपी को लिख देना है या फिर ऑटोमेटिक इसमें ऐड हो जाएगा। इसके बाद हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है successful e deposit account open successfully देख सकते हैं। और यहाँ पर जो भी इसका एक तरह से ई डिपॉजिट नंबर होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आप चाहें तो बहुत ही आसानी से अपने Indian Bank के अकाउंट में आप जो है FD कर सकते हैं। अगर आप एक तरह से अपने अकाउंट में कोई नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं, मतलब नामांकन करना चाहते हैं, तो यहाँ से जो है आप ऐड नॉमिनी पर क्लिक करके आप यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको नामांकन नहीं करना है तो यस पर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप चाहें तो आप FD कर सकते हैं। तो अगर आपको ये video accha lage तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।